इस वीडियो के अंदर गाइस हम लोग बात करने वाले हैं how to file ITR for the assessment year तेईस और चौबीस आफ्टर the due date. जी हाँ, तो अब आप लोगों को पता होगा इकतीस दिसंबर यहाँ पे जा चुकी है और अगर आप, आप अपनी आईटीआर यहाँ पे फाइल करना चाहते हैं असेसमेंट ईयर तेईस और चौबीस की, तो वो केवल Updated Return के अंदर पॉसिबल है। तो इस वीडियो के अंदर मैं आपको स्टेप बाय स्टेप पूरा प्रोसेस बताऊंगा, पूरा लाइव प्रोसेस रहेगा, तो पूरा वीडियो यहाँ पे जरूर देखिएगा। साथ में बताना चाहूंगा, अगर आपको एक टैक्स एक्सपर्ट की यहाँ पे हेल्प चाहिए, उनसे अगर आप कंसल्टेंसी लेना चाहते हैं, सर्विस लेना चाहते हैं अपडेटेड आईटीआर फाइल करने के लिए, तो उसकी लिंक भी मैंने आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है। तो चलिए गाइस शुरू करते हैं। तो गाइस पहले बात कर लेते हैं कि आफ्टर the due date कैसे आपकी आईटीआर फाइलिंग यहाँ पे पॉसिबल हो सकती है। तो देखिए, अब आप यहाँ पे updated ITR under one thirty nine subsection eight A के अंदर यहाँ पे आप फाइल कर सकते हैं। इसकी जो लास्ट ड्यू डेट है वो दो हज़ार छब्बीस तक आराम से आपके पास में रहेगी, तब तक आप फाइल कर सकते हो। लेकिन देखिए इसके ऊपर कई सारी कंडीशंस एप्लीकेबल होती है। एक तो आप यहाँ पे टीडीएस रिफंड वगैरह क्लेम नहीं कर पाओगे। साथ में अगर आपने पहले से ही आईटीआर फाइल कर रखी है तो अगर आप अपनी टैक्स लायबिलिटी को मान लीजिए रिड्यूस करना चाहते हो तो वो चीज़ भी यहाँ पे पॉसिबल नहीं है। या अगर आपने रिफंड क्लेम कर रखा है, टीडीएस रिफंड पहले क्लेम कर रखा है और अगर आप Updated Return के थ्रू अपना रिफंड यहाँ पे इंक्रीज करना चाहते हो तो वो चीज़ भी यहाँ पे पॉसिबल नहीं है। साथ में अगर आपके कोई भी लॉसेस वगैरह तो वो भी यहाँ पे आप पॉसिबल नहीं कर पाएंगे। तो अल्टीमेटली अगर मैं समराइज करूं तो अगर आपके एक्चुअल के अंदर गवर्नमेंट के अगेंस्ट यहाँ पे कोई भी टैक्स लाइबिलिटी यहाँ पे बनती है, आपकी अच्छी खासी इनकम है, आप टैक्स लाइबिलिटी यहाँ पे डिक्लेयर करके आईटीआर फाइल करना चाहते हैं तो डेफिनेटली आप अपडेटेड आईटीआर के थ्रू यहाँ पे कर सकते हो। तो चलिए यहाँ पे आपको मैं प्रोसीजर बता देता हूँ कि कैसे यहाँ पे आईटीआर फाइल होगी। तो देखिए यहाँ पे इसका वेब वर्जन कोई भी यहाँ पे अवेलेबल नहीं होता। तो सबसे पहले यहाँ पे इनकम टैक्स की वेबसाइट पे आपको डाउनलोड वाले सेक्शन के अंदर जाना पड़ेगा। यहाँ पे तेईस और चौबीस का कॉलम ऑलरेडी दिया हुआ है, अगर नहीं दिया तो यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हो। अब गाइस यहाँ पे क्या करना है, आपको आईटीआर वन से लेकर सेवन तक फॉर्म मिल जाएंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, अगर मैं एग्जांपल देना चाहूँ आईटीआर वन, तो इसके अंदर यहाँ पे लिखा हुआ है one thirty nine subsection eight A के अंदर ये यूटिलिटी जो है अपडेट हो चुकी है। तो ये जितनी भी एक्सेल बेस्ड यूटिलिटी होती है, चाहे आईटीआर वन है, टू है, थ्री है, फोर है, उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे आप उसको डाउनलोड कर लीजिए। डाउनलोड करने के बाद में गाइस कुछ नहीं करना, इस फाइल को आपको सिंपली तरीके से अनजिप करना है। अनजिप करने के बाद में इस फोल्डर के अंदर जाइए और यहाँ पे आपको मिल जाती है एक्सेल यूटिलिटी, इसको ओपन कर लीजिए। अब गाइस जैसे यहाँ पे आप ओपन करते हैं तो मैक्रोस को यहाँ पे अनेबल कर दीजिएगा एक्सेल के अंदर। अब यहाँ पे जो है आपको एकदम फ्रेश आईटीआर फिलअप करनी है, लेकिन बेसिक डिटेल्स के लिए यहाँ पे आप जो है प्री फिल करवा सकते हैं। अब प्री फिल के लिए आपको चाहिए जेएसएन फाइल। तो गाइस ये जेएसएन फाइल के लिए आपको अपने पोर्टल के ऊपर अगेन जाना पड़ेगा। यहाँ पे आप ई फाइल के अंदर जाएंगे, इनकम टैक्स रिटर्न, यहाँ पे नीचे नीचे आपको डाउनलोड प्रीफिल डेटा मिल जाएगा। यहाँ पे आप अपना सिंपली असेसमेंट ईयर सेलेक्ट कीजिए और डाउनलोड बटन के ऊपर क्लिक कीजिए। तो गाइस यहाँ पे आपको इंपोर्ट प्रीफिल का जो है बटन दिख जाता है, इसको ओके कीजिए और जो हम लोगों ने यहाँ पे प्रीफिल करवा रखी है, मतलब जो अभी डाउनलोड की है रिसेंटली फाइल, उसको यहाँ पे आप इंपोर्ट करवा सकते हैं। तो यहाँ पे आप देखेंगे आपकी जो भी बेसिक डिटेल्स होगी, आपका नाम, एड्रेस, मोबाइल नंबर और जो भी प्रीफिल्ड आपका टीडीएस का अमाउंट वगैरह रहेगा, सब कुछ यहाँ पे फाइल के अंदर फैच हो जाएगा। तो गाइस जैसे ही यहाँ पे सारी चीजें हो जाती है तो आप देख सकते हैं हमारी पूरी डिटेल्स यहाँ पे ऑटोमेटिकली प्रीफिल्ड हो चुकी है। अब स्टेप बाय स्टेप मैं आपको बताता हूं कि कैसे आपको कहां पे डेटा वगैरह इंसर्ट करना है। तो गाइस सबसे पहले यहाँ पे आपको जो चेंज करना है वो सिंपली तरीके से यहाँ पे फाइल अंडर सेक्शन के अंदर करना है। जी हाँ, तो यहाँ पे आप नीचे जाएंगे तो यहाँ पे आपको हो सकता है 139 सबसेक्शन दिखाए, तो यहाँ पे आपको हमेशा क्लिक करके 139 सबसेक्शन 8A को यहाँ पे सिंपली तरीके से सेलेक्ट करना है। जैसे गाइस आप इस सेक्शन को सेलेक्ट करेंगे, आप देखेंगे आपकी एक्सेल फाइल के अंदर एक और टैब यहाँ पे ओपन हो जाती है पार्ट ए करके, उसको भी आपको एक्स्ट्रा फिलअप करना है। तो इसके ऊपर आप चले जाइए। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं अपडेटेड आईटीआर के यहाँ पे आपसे कुछ क्वेश्चंस पूछने वाला है। अब गाइस सबसे पहला क्वेश्चन यहाँ पे ये निकल के आता है, क्या प्रीवियसली आपने रिटर्न यहाँ पे फाइल कर रखी है? तो अगर आपने ओरिजिनल रिटर्न ऑलरेडी फाइल कर रखी है तो यहाँ पे आपको यस के अंदर जवाब देना है, अगर नहीं कर रखी तो आपको नो के अंदर जवाब देना है। अगर आप यस के अंदर यहाँ पे जवाब देते हैं तो कौन से सेक्शन के अंदर कर रखी है, क्या आपने ओरिजिनल रिटर्न कर रखी है या फिर रिवाइज रिटर्न कर रखी है, उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे आपको सेक्शन सेलेक्ट करना है। उसके बाद में गाइस आपने कौन सा फॉर्म फिलअप कर रखा है उसका एक्नॉलेजमेंट नंबर हो गया और किस डेट को आपने फाइल कर रखी है वो डेट हो गई। तो ये डिटेल्स आपको तब फिलअप करनी है जब आपने ओरिजिनल रिटर्न यहाँ पे फाइल कर रखी है और अब आप यहाँ पे Updated Return यहाँ पे फाइल कर रहे हो। लेकिन अगर ऐसा नहीं है तो इसको आप नो रखिएगा और यहाँ पे ये जितनी भी डिटेल्स है ये आपको फिलअप करने की रिक्वायरमेंट नहीं है। इसके साथ में गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन ये पूछेगा क्या आप एलिजिबल है ITR U को फाइल करने के लिए, तो आपको यहाँ पे यस के अंदर जवाब देना है। उसके बाद में गाइस ये सिंपली तरीके से फॉर्म पूछेगा, तो आपने ऑब्वियसली आईटीआर 1 फॉर्म ही यहाँ पे डाउनलोड कर रखा है तो ये बाय डिफॉल्ट ही आ जाएगा। फिर गाइस यहाँ पे आपसे रीजन पूछता है कि क्यों आप ITR U यहाँ पे फाइल करना चाहते हो, तो बड़े सारे यहाँ पे आपको ऑप्शन दिखाई देंगे। एग्जाम्पल के लिए कि आपने रिटर्न ही यहाँ पे फाइल नहीं की इसलिए मैं यहाँ ITR U के थ्रू अपडेट करना चाहता हूँ अपनी इनकम, या मैंने पहले जो रिटर्न फाइल की थी उसके अंदर प्रॉपरली मैंने अपनी इनकम नहीं दिखाई, या गलत शेड्यूल के अंदर दिखाई है, या टैक्स रेट मैंने गलत लगा रखा है, तो ऐसे बहुत सारे रीजन है। तो आपका जो भी अप्रोप्रिएट रीजन है वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद में गाइस नीचे पूछेगा कि यहाँ पे आप जो ITR U file कर रहे हैं वो कितने पीरियड के अंदर कर रहे हैं, तो यहाँ पे आपको 12 से 24 महीने का पीरियड जो है यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाएगा। तो यहाँ पे अभी आप जस्ट रिसेंटली कर रहे हैं तो आप 12 मंथ चूज कर सकते हैं। अगर यहाँ पे 12 महीने निकल चुके हैं तो यहाँ पे आपको 24 मंथ्स का भी कॉलम मिल जाएगा। यहाँ पे गाइस इस यूटिलिटी की अच्छी बात क्या है, कहीं पे भी अगर कोई क्वेश्चन रह जाता है तो साइड में ही आपको वैलिडेट का बटन दिखेगा, इस बटन के ऊपर क्लिक कीजिएगा। जब तक ओके नहीं आ जाता किसी भी शीट के ऊपर, आपको अगली शीट के ऊपर जो है यहाँ पे फॉरवर्ड नहीं करना है, पहले इसी शीट को यहाँ पे आपको कंप्लीट करना है। तो जब ओके आ जाता है उसी के बाद में आप आगे इनिशिएट कीजिए। तो गाइस ये सारी चीजें यहाँ पे डिटेल्स जो है फिलअप करने के बाद में नॉर्मल जैसे हम लोग आईटीआर 1 फाइल करते हैं, जैसे कि यहाँ पे आपको सैलरी का सेक्शन मिल जाएगा। तो अगर आपके पास में फॉर्म 16 है, आप अपने एआईएस से फिगर्स यहाँ पे निकाल सकते हैं अपनी सैलरी का, तो जितनी भी आपकी सैलरी की इनकम है वो आप यहाँ पे इंसर्ट कर सकते हैं। फिर थोड़ा सा अगर आप हल्का सा नीचे जाएंगे तो यहाँ पे आपको सेक्शन 10 का कॉलम मिल जाएगा, जिसके अंदर आपका एचआरए हो गया, एलटी हो गया। अगर ऐसी कोई एग्जाम्पशन है जो आपको फॉर्म 16 के अंदर दिखाई दे रही है तो वो भी यहाँ पे आप अवेल कर सकते हैं। और जैसे यहाँ पे आप ड्रॉप डाउन करेंगे वो सारे exemption H R A, L T, है, सब कुछ आपको यहाँ पे मिल जाने वाला है। मतलब जैसे हम लोग ऑनलाइन फाइल करते हैं वैसे ही यहाँ पे सेम प्रोसेस रहने वाला है। इसके बाद में गाइस नीचे अगर आपने ओल्ड टैक्स रिजीम यहाँ पे चूज कर रखी है, वैसे तो आप न्यू वैसे भी नहीं कर पाएंगे क्योंकि अपडेटेड आईटीआर आप फाइल कर रहे हैं, तो यहाँ पे ऑटोमेटिकली बाय डिफॉल्ट ही आपको फिफ्टी थाउजेंड की डिडक्शन यहाँ पे मिल जाएगी। इसके अलावा गाइस यहाँ पे अगर आप नीचे जाएंगे तो यहाँ पे आपको हाउस प्रॉपर्टी का कॉलम दिख जाएगा। अगर आपकी कोई भी रेंटल इनकम वगैरह है, let out है, सेल्फ ऑक्यूपाइड है, होम लोन ले रखा है, तो उसकी अगर आपको डिडक्शन लेनी है तो यहाँ पे interest payable on borrow capital का भी यहाँ पे सेक्शन दिया गया है। तो जैसे हम लोग ऑनलाइन यूटिलिटी के अंदर फाइल करते हैं वैसे सेम कहानी है, वैसे यहाँ पे आपको सेम फिगर्स डालने हैं। इसके बाद में गाइस यहाँ पे अगला जो कॉलम होता है वो अदर सोर्सेस का आपको देखने को मिल जाएगा, जहाँ पे आपका सेविंग बैंक अकाउंट का इंटरेस्ट हो गया, एफडी का इंटरेस्ट हो गया, डिविडेंड की इनकम हो गई, ऐसी अगर कोई भी इनकम है तो यहाँ पे आप डिक्लेयर कर सकते हैं। और ये कई सारी चीजें आपको प्रीफिल्ड भी यहाँ पे मिल जाने वाली है, तो आप अपना एएस चेक कीजिए, वहां से आप डिटेल्स जो यहाँ पे पिकअप करके इंसर्ट कर सकते हैं। इसके बाद में गाइस नीचे आपकी यहाँ पे आ जाती है ग्रॉस टोटल इनकम, जिसके अंदर आपकी salary, house property, other income सब कुछ यहाँ पे ऐड हो चुका है आईटीआर वन के अंदर। फिर नीचे आप जाएंगे तो यहाँ पे एटीसी की डिडक्शन आ जाएगी जो कि डेढ़ लाख तक अवेलेबल होती है। तो अगर आपके पास में ऐसी डिडक्शन है तो यहाँ पे आप क्लेम कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। नीचे आपको जो है हेल्थ इंश्योरेंस का भी एटीडी का कॉलम मिल जाएगा और इस एटीडी का जो है अलग से ही पूरा शेड्यूल यहाँ पे दिया हुआ है पूरा का पूरा, कि यहाँ पे सेल्फ और फैमिली का हेल्थ इंश्योरेंस कितना है, प्रिवेंटिव हेल्थ चेकअप एक्सपेंस कितना है, सीनियर सिटीजन है आपके पेरेंट्स तो उनका कितना है, तो ये चीजें आपको मिल जाती है। और जैसे मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, कहीं पे भी अटकते हो वैलिडेट बटन के ऊपर क्लिक कीजिए, ये ऑटोमेटिकली आपको बता देगा। डिडक्शन के बाद में गाइस थोड़ा सा अगर आप हल्का सा नीचे जाएंगे तो यहाँ पे आपको एग्जेम्प्ट इनकम के भी कॉलम मिल जाएंगे जो आईटीआर वन के अंदर आपको नॉर्मली मिलते भी है। तो यहाँ पे भी आप देख सकते हैं एग्रीकल्चर इनकम हो गई या कोई और अदर इनकम है जो कि एग्जेम्प्ट है जिसके ऊपर टैक्स नहीं लगने वाला, वो भी यहाँ पे आप डिक्लेयर वगैरह कर सकते हो। अब गाइस नेक्स्ट कॉलम आपका टीडीएस का आता है। तो अगर आपका कहीं से कोई टीडीएस वगैरह कटा हुआ है या आपने एडवांस टैक्स वगैरह का पेमेंट कर रखा है तो ये जो चीजें होगी वैसे जब आप प्रीफिल्ड करोगे अपनी जेसन फाइल को उसके अंदर सारी चीजें आ जाएगी, तो ये आपको मैनुअली कुछ भी डालने की जरूरत नहीं पड़ने वाली है। तो यहाँ पे सिंपली तरीके से आपको अपना टीडीएस वगैरह वेरीफाई करना है और आपको ये क्रॉस चेक करना है कि यहाँ पे जितनी भी इनकम अगेंस्ट में यहाँ पे जो टीडीएस वगैरह कटा है वो इनकम मैंने प्रॉपर यहाँ पे दिखाई हुई है कि नहीं। इसके अलावा इस नीचे आपके जितने भी सेल्फ असेसमेंट टैक्सेस होंगे, जो एडवांस टैक्सेस होंगे, वो भी यहाँ पे आपके डिटेल्स वगैरह आ जाने वाली है। अगला कॉलम गाइस यहाँ पे टीसीएस का है, तो अगर आपका टीसीएस कटा हुआ है तो वो चीजें यहाँ पे आपको दिख जाएगी, वरना ये ब्लैंक रहेगी। गाइस हमारा टैक्स पेड एंड वेरिफिकेशन का आता है। यहाँ पे वैसे तो आपको डिटेल्स फिलअप मिल जाएगी, यहाँ पे प्लेस वगैरह आप डाल सकते हैं। उसके बाद में गाइस यहाँ पे क्या करना है, आपको सिंपली कैलकुलेट टैक्स का एक बटन दिखाई देगा साइड में, इसके ऊपर आप क्लिक कीजिए। तो गाइस इससे क्या होगा, आपने जो भी इनकम यहाँ पे इंसर्ट की है उसके ऊपर ये टैक्स कैलकुलेट करके रख देगा। जैसे हम लोगों ने छह लाख छत्तीस हजार रुपए की इनकम यहाँ पे डाली हुई है, उसके अंदर फोर्टी सिक्स थाउजेंड का टैक्स बन चुका है। और गाइस उसी के साथ में हमारा जितना भी टीडीएस वगैरह कटा होगा वो ऑटोमेटिकली यहाँ पे सेट ऑफ हो जाएगा और जितना भी हमारा अमाउंट पेबल होगा वो हमें यहाँ पे दिख जाएगा। गाइस ध्यान रखिएगा, अगर यहाँ पे आपका अमाउंट पेबल नहीं आता है तो आप आईटीआर you को यहाँ पे फाइल नहीं कर पाएंगे। तो जैसे मैंने स्टार्टिंग ऑफ the video बताया था कि यहाँ पे आपकी टैक्स लायबिलिटी एटलीस्ट होनी ही चाहिए। अब गाइस यहाँ पे आपको एक पार्ट बी एटीआई करके भी मिलने वाला है। इस कॉलम के अंदर क्या होता है, यहाँ पे आपका जो भी टैक्स पेबल होता है उसके ऊपर यहाँ पे एक्स्ट्रा जो आपकी पेनल्टी वगैरह एडिशनल इनकम यहाँ पे लगती है।
तो एग्जाम्पल के लिए अगर मान लीजिए चालीस हज़ार रुपये का टैक्स मेरा बन रहा है तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ट्वेंटी फाइव परसेंट मेरा यहाँ पे एक्स्ट्रा लगने वाला है। तो ये ITR U का रूल है, अगर आप विद इन the twelve months यहाँ पे ITR U file करते हैं तो पच्चीस परसेंट आपको एक्स्ट्रा टैक्स वगैरह पे करना पड़ेगा और बारह महीने के बाद में करेंगे तो ये सीधा पचास परसेंट हो जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं टोटल मेरा यहाँ पे टैक्स जो पेबल होगा वो मेरे को यहाँ पे दिखने लग जाएगा। अब गाइस ये जो पचास हजार रुपए का टैक्स पेमेंट है, सबसे पहले आपको चालान के थ्रू यहाँ पे पेमेंट करना पड़ेगा। तो गाइस जैसे हम लोग नॉर्मल पेमेंट करते हैं सेल्फ असेसमेंट टैक्स का, वैसे ही यहाँ पे आपको पेमेंट करना है। आपको ई फाइल के अंदर जाकर ई पे टैक्स के बटन के ऊपर क्लिक करना है। आपको एक नया चालान यहाँ पे क्रिएट करना पड़ेगा। असेसमेंट ईयर जैसे आपका तेईस और चौबीस हो गया, सेल्फ असेसमेंट टैक्सेस वगैरह हो गया, कंटिन्यू बटन के ऊपर आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पे सिंपली तरीके से जितना भी आपका टैक्स पेबल आ रहा है जो एक्सेल शीट के अंदर आपको दिखाई दे रहा है, वहां पे टैक्स अकाउंट के अंदर वो अमाउंट डाल करके आप यूपीआई, नेट बैंकिंग, कार्ड्स के थ्रू यहाँ पे आप पेमेंट वगैरह कर सकते हो। जैसे गाइस आप पेमेंट करते हैं तो आपका बीएसआर कोड चालान नंबर यहाँ पे जनरेट हो जाता है जो कि पीडीएफ के अंदर मेंशन होता है। तो आपको क्या करना है, पार्ट बी जो एटीआई लिखा हुआ है वहीं पे जाकर आपको BSR code, date of deposit हो गया, सीरियल नंबर ऑफ the चालान हो गया और जितना भी अमाउंट है वो सिंपली तरीके से आपको इंसर्ट करना है और आपका जो टैक्स ड्यू है उसको सिंपली तरीके से आपको जीरो करना है। तो गाइस जैसे ही यहाँ पे ये सारी चीजें हो जाती है, लास्ट में आपको वापस होम स्क्रीन के ऊपर आना है और यहाँ पे लिखा हुआ है जनरेट जेएसएन फाइल, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है, आपको ओके बटन पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे आपको एक जेएसएन जो है सेव करने का ऑप्शन दिख जाएगा, इसके ऊपर क्लिक करके इस फाइल को यहाँ पे आप सेव करा सकते हैं। इस ये जो फाइल है आपने जहां पे फोल्डर के अंदर अनजिप किया था वहीं पे आपको ये जेएसएन फाइल दिखने वाली है और इसी फाइल को हमें Updated Return के अंदर अपलोड करना है। अपलोड करने के लिए गाइस आपको फाइल इनकम टैक्स रिटर्न के अंदर आना है, यहाँ पे तेईस और चौबीस सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट फाइलिंग टाइप में आपको Updated Return डालना है, आपका ऑडिट नहीं हुआ है तो इसको आपको नो रखना है। फिर आईटीआर फॉर्म में जैसे हम आईटीआर वन अपलोड करने वाले, कंटिन्यू बटन के ऊपर क्लिक करना है। ये आपको कुछ कंडीशन बताएगा जो स्टार्टिंग ऑफ the video मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। यहाँ पे आपको करना है कंफर्म। उसके बाद में गाइस यहाँ पे आपको अपलोड का सेक्शन मिल जाएगा। तो जो जेएसएन फाइल हम लोगों ने निकाली थी फोल्डर के अंदर, वही जेएसएन फाइल यहाँ पे आपको अपलोड करानी है। तो अगर कोई भी एरर होगा तो ये आपको दिखा देगा, अगर सब कुछ करेक्ट है तो यहाँ पे देख सकते हैं आप वैलिडेशन सक्सेसफुल आ जाएगा। उसके बाद में प्रोसीड टू वेरीफाई के अंदर एक आधार ओटीपी डाल के आप अपनी अपडेटेड आईटीआर सबमिट कर सकते हो। तो गाइस अब आपको समझ में आ गया होगा कि यहाँ पे Updated Return कैसे फाइल होती है। वैसे ये थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स प्रोसीजर है, तो मैं आप लोगों को सजेस्ट करूंगा अगर आपने लाइफ में अपनी कभी भी ITR income tax return file नहीं की तो आपको हमेशा एक एक्सपर्ट या प्रोफेशनल की डेफिनेटली हेल्प चाहिए, हेल्प चाहिए होती है, क्योंकि यहाँ पे अगर आप खुद से फाइल करने जाएंगे तो हो सकता है आपकी आईटीआर फाइल होने के बाद भी यहाँ पे डिफेक्टिव वगैरह हो जाए। So guys hope you like this video. अगर आप एक्सपर्ट के थ्रू फाइल कराना चाहते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, और आप लोग के जितने भी डाउट्स है कमेंट बॉक्स के अंदर जरूर बताइएगा, मैं कोशिश करूंगा सभी के रिप्लाई देने की। Thank you guys, thank you very much.